इस वीडियो में हम हम thank you Lord से मुतालिक सवाल जवाब को मुकम्मल करेंगे। एक मरतबा मिलकर इस हमद को पढ़ लेते हैं ताकि जो बातें हमने पिछली वीडियो में सीखी थी वो दोहरा कर उनकी मदद से हम आसानी के साथ अपने सवालात के जवाबात लिख सकें। तो ये हम इस तरह से है, Lord, in the morning I start each day by taking a moment to bow and pray. I start with thanks and then give praise for all your kind and loving ways. Today if sunshine turns to rain, if a dark cloud brings some pain, I won't doubt or hide in fear, for you, my God, are always near. I will travel where you lead. I will help my friends in need. Where you send me, I will go. With your help, I learn and grow. Hold my family in your hands as we follow your commands, and I will keep you close in sight until I crawl in bed tonight. यहाँ लफ्ज़ कमांड्स को हम कमांड्स भी पढ़ सकते हैं, जैसे कि अमेरिकन English में पढ़ा जाता है इसको हैंड्स के साथ राइम करने के लिए। तो ये दो लाइनें इस तरह से पढ़ जाएंगी, Hold my family in your hands as we follow your commands, and I will keep you and I will keep you close in sight until I crawl in bed tonight. तो चलिए अब देखते हैं इस नज़म से मुतालिक section B, reading and critical thinking. इसका पार्ट वन है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और इसका पहला हिस्सा है आंसर these questions. दिए गए सवालात के जवाबात देने हैं। पहला सवाल देखते हैं, What does the poetess do in her difficult times? यानी जो शायरा हैं वो अपने मुश्किल वक्त में क्या करती हैं, यानी जब उनको कोई मुश्किल आन पड़ती है तो फिर उस वक्त वो किस तरह से उसका मुकाबला करती हैं। इस नज़म के दूसरे हिस्से में हमने देखा था, यहाँ जब ये बताया जा रहा था कि today if sunshine turns to rain, if a dark cloud brings some pain, I won't doubt or hide in fear, for you my God are always near. तो यहाँ ये इस बात का इजहार कर रही हैं वो शायरा, जब अल्लाह ताला से वो अपनी हमद में एक दुआइया अंदाज में वो उनसे बात कर रही हैं अल्लाह से, और ये फरमा रही हैं कि जब भी मेरी मुश्किल जो ज़िंदगी है उसमें कोई मुश्किल आती है, कोई दुख दर्द वगैरह का मुझे सामना करना पड़ता है, तो उस वक्त मैं ना तो किसी किस्म का शक या शुबा करती हूँ, यानी अल्लाह पे मेरा ईमान उसी तरह से मजबूत रहता है, और ना ही मैं डर कर छुप जाती हूँ, यानी कि वो हालात का मुकाबला करती हैं। क्यों? क्योंकि वो ये जानती हैं कि अल्लाह जो है वो हर वक्त उनके करीब हैं और वो उनकी मदद फरमाएंगे। तो लिहाजा वो अपने कामों को जारी रखती हैं, जैसे कि आगे बताया जा रहा है कि I will travel where you lead, में यानी उसी तरह से अल्लाह का हुक्म मानती रहूँगी, अपने I will help my friends in need, दोस्तों की मदद करूँगी, where you send me I will go, और जहाँ भी अल्लाह ताला लेकर जाएँ वहाँ जाऊँगी, with your help I learn and grow, और अल्लाह की मदद से मैं सीखती चली जाऊँगी और आगे बढ़ती चली जाऊँगी या मजबूत होती चली जाऊँगी। तो इन सब बातों को हम इस तरह से आसान अल्फाज में लिख सकते हैं, छोटे छोटे जुमलों की शक्ल में। अपना जो जवाब है इस तरह से हम शुरू करेंगे, जैसे कि पूछा गया था What does the poetess do in her difficult times? तो इसी बात से हमने जवाब शुरू किया है इन हर डिफिकल्ट टाइम्स और फिर कॉमा का निशान, the poetess is not fearful because she trusts in Allah, यानी अपने मुश्किल वक्त में जो शायरा हैं वो डरती नहीं हैं क्योंकि वो अल्लाह पर ईमान रखती हैं, अल्लाह पर भरोसा रखती हैं।
इसी बात का मतलब जो है वो अगले जुमले में बयान किया गया है, जैसे कि यहाँ कहा गया है कि she knows that Allah is always near to help her. वो ये जानती हैं कि अल्लाह हमेशा उनके करीब है उनकी मदद के लिए। Therefore even in difficulty she will continue to obey Allah, यानी लिहाजा मुश्किल में भी वो अल्लाह की बंदी बनकर रहेंगी, यानी अल्लाह के हर हुक्म को वो उस पर अमल करेंगी, अल्लाह का कहा मानेंगी, उसके मुताबिक चलेंगी और अपनी ज़िंदगी गुजारेंगी। She will go out to help others, जैसे कि वो दूसरों की मदद करेंगी। She will keep learning with Allah's help, और वो इस तरह से सीखती चली जाएंगी अल्लाह की मदद से, बजाय डरने या घबराने के। तो ये सब बातें इस जवाब में मौजूद हैं। इस तरह से ये है एक मुकम्मल जवाब इस पहले सवाल का। और अब देखते हैं अगला सवाल, What does the poetess decide to do until she goes to sleep, यानी अ, सोने के वक्त तक वो जो शायरा हैं वो क्या फैसला करती हैं कि वो क्या करेंगी। तो इस नज़म का जो आखिरी हिस्सा है हमें इसमें इसका जवाब मिलता है, Hold my family in your hands as we follow your commands and I will keep you close in sight until I crawl in bed tonight. यानी सोने से पहले वो अल्लाह पर नज़र रखती हैं, रखेंगी, यानी कि वो अल्लाह को अपनी करीब जानते हुए अल्लाह पर भरोसा रखेंगी कि अल्लाह उनकी हिफाजत करते रहेंगे, उनकी मदद करेंगे। जैसे कि उनके जो ख़ानदान के लोग हैं उनको भी वो अल्लाह के एक तरह से हवाले कर रही हैं कि वो अल्लाह उनकी हिफाजत करें ताकि वो फिर सुकून से सो सकें, जैसे कि वो सब भी जो है अल्लाह का हुक्म मानते हैं। तो ये इससे पता चलता है कि उनका अल्लाह पर फेथ है, ईमान है और उनका अल्लाह पर ट्रस्ट है, यानी अल्लाह पर उनको भरोसा है कि अल्लाह हर वक्त उनके साथ मौजूद है, हर वक्त उनकी हिफाजत और उनकी मदद करने के लिए। लिहाजा इस सब के बाद वो फिर सुकून से सो सकती हैं। तो इन सब बातों को भी हम आसान, सादा और छोटे छोटे जुमलों में इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे कि आप भी पढ़िए, The poetess decides to keep Allah in sight before she would go to sleep, यानी वो जो शायरा है वो ये फैसला करती हैं कि वो अल्लाह पर निगाह रखेंगी, नज़र रखेंगी, यानी अल्लाह को अपने करीब महसूस करते हुए उन पर भरोसा करेंगी सोने से पहले। This means that she will keep her faith in Allah, इसका ये मतलब है कि वो अल्लाह पर ईमान रखेंगी। That he is always there to help and to protect her, कि वो हमेशा उनकी मदद के लिए और उनकी हिफाजत के लिए मौजूद है। As she follows Allah's command, जैसे कि वो अल्लाह का हुक्म मानती हैं और उनके ख़ानदान के लोग भी। She prays to Allah to protect her family, वो दुआ करती हैं कि अल्लाह उनके ख़ानदान की हिफाजत करें। After that she does not need to worry about anything, और इसके बाद उन्हें किसी भी चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। With Allah's loving protection, अल्लाह की मोहब्बत भरी जो पनाह है या उनकी अल्लाह की जो हिफाजत है, जिस तरह से अल्लाह हिफाजत करते हैं, उसकी मौजूदगी में किसी भी चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। Because of that she can sleep in peace, और इसकी वजह से वो सुकून से सो सकती हैं। तो यह है मुकम्मल जवाब इस दूसरे सवाल का। और अब चलते हैं तीसरे सवाल की तरफ। How do you thank Allah सुबहाना व तआला for his blessings, यानी अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं, जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें अल्लाह ने हमें दे रखी हैं, खाने पीने की, आराम और सुकून हासिल करने की चीज़ें, अच्छी सेहत, हमारी फैमिली, और भी बहुत कुछ। तो इन सब के लिए हम किस तरह से अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, आप किस तरह से अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं? तो इस सवाल का जवाब लिखने के लिए हम इस नज़म से मदद ले सकते हैं। बिल्कुल जिस तरह से शायरा ने अपने पूरे दिन के मुतालिक बताया कि किस तरह से वो हर मौका पर हर वक्त उनको अल्लाह ताला को याद रखती हैं, उन पर ईमान रखती हैं, उन्हीं से मदद मांगती हैं। जैसे कि दिन के शुरू में वो इबादत करती हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं, उनकी तारीफ़ करती हैं, उनकी तमाम मोहब्बत के लिए, मेहरबानी के लिए। इसी तरह से जब कोई मुश्किल उनको पेश आती है तो वो घबराती नहीं हैं, ना फ़िक्र करती हैं, ना वो डरती हैं। अल्लाह को हमेशा अपने करीब जानती हैं, यानी अल्लाह हर वक्त उनकी मदद के लिए मौजूद हैं, इस पर उनका ईमान है। ये भी तरीका है अल्लाह का शुक्र अदा करने का कि मुसीबत में घबराने के बजाय अल्लाह पर अपना ईमान बरकरार रखा जाए, कायम रखा जाए। यानी वो तमाम बातें जो अल्लाह ने हमें कही हैं करने के लिए उनको किया जाए और अपना काम जो है उसी तरह जारी रखा जाए, जैसे आगे चलकर भी इस हमद में ये ज़िक्र कर रही हैं वो कि वो अपने दोस्तों की उसी तरह से मदद करेंगी और आगे बढ़ती चली जाएंगी और जो भी अल्लाह ताला उनसे काम लेना चाहते हैं वो उसे करेंगी। तो इसी तरह से दिन का जो आखिरी हिस्सा होता है सोने से पहले, तब भी हम अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, उसका शुक्र अदा कर सकते हैं। उस पर हमारा फेथ और ट्रस्ट होना चाहिए कि वो हमारी हिफाजत फरमाएंगे, हमारी फैमिली की भी। तो जो अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे होते हैं, यानी अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले लोग होते हैं, तो वो मुसीबत में भी अल्लाह को याद रखते हैं, सुबह भी और तमाम दिन के दौरान, और इस तरह से सोने से कबल या पहले भी वो हमेशा अल्लाह को याद रखते हैं। तो इन सब बातों को हम इस तरह से English में लिख सकते हैं, आप भी पढ़िए। We thank Allah by praying to him. हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं उसकी इबादत करके। We do what Allah wants us to do. और फिर इसके अलावा हम वो करते हैं जो अल्लाह हमसे चाहता है, यानी ये भी शुक्र अदा करने का तरीका है। Even in difficulty we keep obeying Allah. और मुसीबत में भी हम अल्लाह का हुक्म मानते हैं। We also help our friends in need. हम अपने दोस्तों की मदद करते हैं, ये भी शुक्र अदा करने का तरीका है। We trust in Allah that He will always protect us. हम अल्लाह पर ये भरोसा रखते हैं कि वो हमेशा हमारी हिफाजत करेगा। एंड our family, और हमारे ख़ानदान के लोगों की भी। We keep Allah in mind before we go to sleep. और हम सोते वक्त भी अल्लाह को याद रखते हैं। इस तरह से ये जवाब यहाँ मुकम्मल हो चुका है। तो आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए और सवालात के जवाबात को लिखकर प्रैक्टिस करते रहिए।